गायत्री महामंत्र एक बार मेरे साथ दोहराओ। ओम भूर्भुवः स्वः तस्य वितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। एक एक बात को समझाऊंगा, किसी बात को भी आपसे जबरदस्ती नहीं मनवाऊंगा। कल एक बिटिया मेरे से कह रही थी भोजन के बारे में, आज मैं आपको भोजन के बारे में समझाऊंगा। वो बिटिया मेरे से कह रही थी कि मैंने नमकीन देखी और नमकीन को देख करके मुझ पर रुका नहीं गया और मैंने नमकीन खा ली। आज मैं आपको भोजन के बारे में समझाऊंगा। साधना का जो पहला चरण है, जो एक वर्षीय अनुष्ठान से पहले आपको कराया गया है, वो सचेतन मन की साधना कराई गई है। और सचेतन मन के बारे में मैंने आपको बताया था, इंद्रियों का मन के माध्यम से, मन का साथ लेकर के बुद्धि के साथ जुड़ाव रहता है। और बुद्धि भी कौन सी? सांसारिक बुद्धि, उसके साथ जुड़ाव रहता है। जिस जो चीज आपकी आदत में है, स्वभाव में है, वो दूसरा चरण है। पहले मैं पहले चरण की बात करूंगा। पहले चरण की जो साधना है वो शरीर के शोधन की साधना है, शरीर के शोधन की साधना है। और शरीर के शोधन में दो चीज अभ्यास में लानी पड़ती है, दो चीज अभ्यास में लानी पड़ती है। वो दो चीज क्या है? एक है आहार और दूसरा है विचार। एक है आहार और दूसरा है विचार। अंदर जाकर के सोच करके देखो दोनों का आपस में संबंध है या नहीं है। अंदर से देखो।
अगर दोनों का शोधन आपको करना है, शोधन आप आहार का करेंगे, विचार का शोधन अपने आप होने लग जाएगा। कैसी बात समझ आई? देखो जरा, प्रत्यक्ष देखो। कमजोर और लाचार मत बनिए, सच्चाई को मानिए, सच्चाई पर हमको चलना है, मिलकर के चलना है, उससे ताकत पैदा होगी। इसको भी और अच्छे से आगे समझाऊंगा, आज केवल आहार के बारे में सुन लीजिए। आहार का संबंध <laughs> हमारे स्वाद से है। आहार का संबंध हमारे स्वाद से है। अगर स्वाद से संबंध नहीं होता तो कोई आहार के पीछे लगा हुआ नहीं फिरता, मुक्त होता सब उनसे। आहार से सब मुक्त होता, स्वाद से सब कोई मुक्त होता। तो इसका मतलब आहार से हमारा स्वास्थ्य गया नहीं, आहार हमारे स्वास्थ्य की रक्षा करता है। मैं केवल एक बात आप लोगों से कहना चाहूंगा, चाकू से काट करके सब्जी, फल आदि पेट भरने के काम आते हैं, परंतु वही चाकू अगर फल काट करके पेट भरने के बजाय पेट में चाकू घुस जाए तो चाकू के घुस जाने से शरीर का ही अंत हो जाता है। जो आहार हमारे स्वास्थ्य की रक्षा करता है, अगर वो ही हमारे जीवन में प्रवेश कर जाता है और इच्छाओं के माध्यम से स्वास्थ्य के नियमों का उल्लंघन करने लग जाता है, उनको काटने लग जाता है, तो स्वास्थ्य के काटने के कारण स्वास्थ्य खत्म होता हुआ चला जाता है। तोल लेना मेरी बात को, तोल लेना मेरी बात को। उसके कारण हमारा विचार दूषित होता है।
क्योंकि अपनी इच्छा पूरी करने के लिए आदमी के मन में खोट, विचार में खोट पैदा होता है और अपनी इच्छा पूरी करने के लिए आदमी, मैं कहता हूं, भोग और विलास आदमी के साथ लगा है, पर क्या संयम नहीं लगा है? ईश्वर नहीं मना कर रहा भोग विलास के लिए, परंतु संयम को पहले कह रहा है, संयम के साथ रहिए। मैं फिर से कह रहा हूं, जितने भी भोजन होते हैं वो स्वाद प्रधान होते हैं, और स्वाद प्रधान होने के कारण व्यक्ति सीमाओं का उल्लंघन करके उनको ठूंस ठूंस करके खाता है। उनको व्यक्ति ठूंस ठूंस करके खाता है। यहां एक बात और कहना चाहूंगा। मैंने कहा था बाजार की चीजों को मना किया था, मीठा खाने के लिए मना नहीं किया था ना, कोई मना नहीं है, परंतु चीनी खाने के लिए मना किया है। चीनी खाने के लिए इसलिए मना किया है कि चीनी में कैल्शियम नहीं होती है। कैल्शियम हमारे शरीर में जाकर के भोजन को जला करके पकाने का काम करती है, पाचन तंत्र को मजबूत करती है कैल्शियम। और हमारा स्ट्रक्चर जो हड्डियों पर खड़ा हुआ है उसको मजबूत करती है। चीनी में क्योंकि कैल्शियम निकाल दी गई होती है इसलिए पचती नहीं है। और पाचन के लिए जो हमारे बॉडी में कैल्शियम है, अर्थात हमारी हड्डियों से वापसी ली जाती है, जिससे हमारी हड्डियां कटपट कटपट जोड़ बोलने लग जाते हैं। हमारे जोड़ समय से पहले बोल जाते हैं। अब मैं तो ये कह रहा हूं भाई, मेरे जोड़ बोल गए पर मेरे बच्चों के तो ना बोलें, मेरे बच्चे तो सुरक्षित रहें।
पर अंतर यह है बच्चों को मेरी बात कितनी समझ आ रही है और चीनी की बात कितनी समझ आ रही है। तोल करके देखना मेरी बात को। मैं अपनी बात कह रहा हूं, चीनी मत खाना, नहीं तो आपके जोड़ बोल जाएंगे, कटकट आएगी, घुटने बैठ जाएंगे, आप पर उठा खड़ा नहीं हुआ जाएगा। परंतु इस समय तो बच्चों को स्वाद दिख रहा है, स्वाद स्वाद दिख रहा है, तो जो समझाया जा रहा है वो नहीं दिख रहा, वो नहीं दिख रहा, वो नहीं दिख रहा। उसने ऐसा फंसा करके रखा हुआ है, आहार का जो नियंत्रण है वो उसने हमारा बिगाड़ करके रख दिया। याद रखना, मैं मना नहीं कर रहा कि व्यक्ति को स्वाद नहीं लेना चाहिए, परंतु हर पदार्थ का एक स्वाभाविक स्वाद है, एक स्वाभाविक स्वाद है, वो ही उपयुक्त है। जो स्वाभाविक है वो ही उपयुक्त है, वो आपके स्वास्थ्य की रक्षा करता है, इसलिए वो उपयुक्त है। पदार्थ में प्रकृति का समावेश है, पदार्थ में प्रकृति का समावेश है। प्रकृति के कारण ही संसार साकार है। समाविष्ट प्रकृति फलों के अंदर बैठ करके अपने अपने गुणों को लेकर के बैठी है। आपको जिस चीज की जरूरत हो, या कहिए जो कमी आपके जीवन में आ जाए, स्वास्थ्य में कमी आ जाए, आप पदार्थों से उन्हें पूरी कर लीजिए। नहीं जी, हम तो अपनी मनमर्जी चलेंगे। आप अपनी मनमर्जी नहीं चल रहे हैं, ये आपकी मर्जी नहीं है। सच को पहचानो, ये आपकी मर्जी नहीं है। वो बिटिया लाइन पे है, सुन लेना, वो आपकी इच्छा नहीं थी। अगर आपकी इच्छा थी, आपकी इच्छा तो वो थी कि जो खाने के बाद तुम पछताए। उसने मेरे से कहा, मेरी इच्छा ने जोर मारा और मैंने उसको खा लिया, और खाने के बाद मुझे पछतावा हुआ, फिर मैं आपको फोन कर रही हूं।
तो वो किसकी इच्छा थी जिसने इतनी प्रबल इच्छा पैदा की एक नहीं मुझे यही चीज चाहिए। वो इच्छा आपकी इंद्रिय की इच्छा थी। परम पूज्य गुरुदेव ने जो संयम की बात कही है वो इसलिए कही है। अब मुझे बताओ, इच्छा पूरी करना बुरा नहीं है, मैं मना नहीं कर रहा, इच्छा पूरी नहीं करनी चाहिए, पर पहले अनुशासन को तो मानना चाहिए। जो मुझे नुकसान ना दे उस काम को कर लो। इसलिए इच्छा पूरी करने से पहले संयम की आवश्यकता है। संयम आपकी शक्ति को बटोर करके रखता है, इसलिए संयम की नितांत आवश्यकता है। घोर, नितांत नहीं कह रहा, घोर आवश्यकता है। इसलिए किसी भोजन से मना नहीं किया गया है, किसी भी भोजन के से मना नहीं किया गया है, परंतु यह कहा गया है कि संयम बहुत आवश्यक है। एक बात और कह रहा हूं, कच्चे पदार्थ अर्थात कच्चे अन्न, जैसे गेहूं है, जैसे आलू है, जैसे खीरा है, ककड़ी है। अब मैं ये कहूंगा, आप समझदार हैं, ककड़ी खीरे को तो कच्चा खाया जाए, उनका रस होता है, उनमें उसका रस होता है जो सुपाच्य भी होता है। बताओ, ऐसा नहीं है खीरे की सब्जी नहीं बनती है, खीरे की भी सब्जी बनती है। मैं फिर से कह रहा हूं, उबाल लेने से जो कच्चे पदार्थ जैसे आलू है, कच्चा नहीं खाया जा सकता, उसमें स्टार्च भी होता है, मांड, और कठोर भी होता है। पर जब आप उसे उबाल लेते हैं तो उबाल लेने से उसकी कठोरता खत्म हो जाती है और इसकी सुपाच्यता, सुपाच्यता बढ़ जाती है। इसलिए अग्नि संस्कार करना पड़ता है, उनको सुपाच्य बनाने के लिए अग्नि संस्कार करना पड़ता है।
जितने फल हैं उनका अग्नि संस्कार पेड़ या बेल पर हो जाता है। पेड़ या बेल पर उनका अग्नि संस्कार हो जाता है। वो जैसे आम है, कच्चा होता है तो खट्टा होता है, हरा होता है, कठोर होता है, पर जब पक जाता है तो सूरज की तरह से पीला पड़ जाता है। कठोरता खत्म हो जाती है और उस खट्टेपन के अंदर मिठास भी पैदा हो जाता है। प्रकृति अपने आप उसको सुपाच्य बना देती है, इसलिए उसका अग्नि संस्कार नहीं किया जाता है। अग्नि संस्कार केवल उन्हीं का किया जाता है जो कठोर होते हैं, उन्हीं का अग्नि संस्कार किया जाता है। यहां मैं एक निवेदन और करूंगा। निवेदन तो अभी बहुत कुछ करना है, आज का पूरा प्रवचन खाने के ऊपर ही रहेगा, परंतु एक निवेदन करूंगा। मिट्टी के बर्तन पर में उबालने से पोषक तत्व सौ प्रतिशत रहते हैं। अभी एक बिटिया ने मुझे कुकर दे दिया, मिट्टी का कुकर ला करके दे दिया कि guruji इसमें खाना पकाया करो। परंतु मैं उस कुकर को लेकर के मैं आप लोगों को सलाह दे रहा हूं कि मिट्टी के मटके में ही बनाने से उस पर ऐसा ढक्कन रख दीजिए कि जितनी वो गैस को उस अपने अंदर जो उसमें भाप बनेगी उसको दबा करके रख सके, वो सबसे उत्तम है। उस कुकर को लेकर के मुझे यह अनुभव हुआ कि मटकी ही सबसे अच्छी है, बस उसमें मिट्टी का एक ढक्कन जरूर रख लें जो उस पर बिल्कुल फिट आता हो, तो उसमें पोषक तत्व सौ प्रतिशत हो रहते हैं, सौ प्रतिशत रहते हैं। और आप करके देख लेना, अगर मटकी में बना करके भोजन को रखा है और तीन से चार घंटे भी आपने रख लिया तो बराबर गर्म बना रहता है, यानी कि उसमें सौ प्रतिशत जो पोषक तत्व हैं उनमें कोई अंतर नहीं पड़ता। पिछले दिनों मैंने एक महापुरुष का प्रवचन भी सुना था, उसने बताया था 24 घंटे भी अगर वो भोजन रखा जाए तो उसके पोषक तत्वों में कोई कमी नहीं आती। उसी भोजन को यदि पीतल के बर्तन में बनाया जाए तो उसमें पोषक तत्व 80% रह जाते हैं, 20% खत्म हो जाते हैं। उसी भोजन को एल्यूमिनियम के बर्तन में बनाया जाए तो 60% पोषक तत्व बनाते बनाते ही खत्म हो जाएंगे। उसमें एक पदार्थ है, जब आप एल्यूमिनियम के बर्तन को मांजते होंगे तो काला काला छूटता है, उसको बॉक्साइट कहते हैं। वो बॉक्साइट हमारे शरीर में जाता है, भोजन की पोषक क्षमता को तो खा ही जाता है, साथ में हमारे स्वास्थ्य को भी खा जाता है। अगर उसी भोजन को, क्योंकि कुकर सब एल्यूमिनियम के हैं, उसी पदार्थ को, भोजन को अगर कुकर में बनाया जाएगा और एल्यूमिनियम के में बनाया जाएगा तो 20% केवल पोषक तत्व रह जाएंगे और भोजन टूट जाएगा, बिखर जाएगा दबाव के कारण। दबाव के कारण वो चूरा चूरा हो जाएगा, चूरा चूरा हो जाएगा दबाव के कारण। गलेगा वो, दबाव को सहन नहीं करेगा, बिखर जाएगा, बिखर जाएगा। अब आप सोच करके देखिए, स्वास्थ्य की रक्षा के लिए पोषक तत्वों को कैसे दिया जाए जो हमारे शरीर में जाकर के हमारा पोषण करें, पोषण करें। उन पोषक तत्वों को कैसे दिया जाए जो कच्चा खाए जाने योग्य हैं, उनको चबा चबा करके उनका रस लेकर के कच्चा ही उनको खाया जाए। उन्हीं की भिन्नता में रस को लेना चाहिए, उन्हीं की भिन्नता में रस को लेना चाहिए। तरह तरह के पाचक सुपाचक तत्व इसके अंदर डालने चाहिए। अन्नों को, शाकों को उबाल कर लेने से वो कठोरता या अस्वादिष्टता मिट जाती है। अगर उबले शाक प्राय अपने स्वाद में रहते हैं तो उबले अन्न, दाल, चावल, दलिया, खिचड़ी ये भी अपना अपना स्वाद अपने अंदर समेट करके रखते हैं और ये सभी सुपाच्य बने रहते हैं। कठिनाई वहां पर जाकर के पैदा होती है जहां पर इन्हें तलने, भूनने, चिकनाई का समावेश करने, शक्कर, नमक मिलाने से, इनके स्वाद को और उभारने से मसालों की भरमार करने से, मैं फिर से कह रहा हूं, नमक भी नुकसान देता है और चीनी भी नुकसान देती है। इसलिए मैं आपसे एक बात कह रहा हूं कि हमें स्वाभाविक स्थिति में ही भोजन को करना चाहिए। मैंने सुना है कि जो व्यक्ति नशा करते हैं, नशा करने से उन्हें आदत पड़ जाती है नशे की, और उनका नशा बार वो नशा नहीं करना चाहते। अंदर से अगर उनसे कभी प्रेम से पूछेंगे क्या आपको ये ठीक लगता है, इसमें अपना भला लगता है, तो वो स्पष्ट कह देंगे कि नहीं, मैं अपने साथ बुरा कर रहा हूं और मैं इसे छोड़ना चाहता हूं, पर ये मेरे से छूटती नहीं है, ये मेरे से छूटती नहीं है, मैं तो इसे छोड़ना चाहता हूं नशे को। अब मैं पूछ रहा हूं आपसे, क्या स्वाद भी एक नशा है या नहीं है? अपने आप से पूछें, क्या स्वाद एक नशा है कि नहीं है? जैसे नशे की लत होती है, ऐसे ही स्वाद की भी तो लत होती है। लत पड़ जाना ही संयम को खत्म करता है, और संयम खत्म हुआ नहीं कि तामसिक वृत्तियां, तामसिक वृत्तियां जग जाती हैं, और तामसिक वृत्तियों के जग जाने के कारण हमारा पतन का चक्र शुरू हो जाता है। मैंने एक बात कही थी, साधना का जो पहला चरण बताया था वो शरीर शोधन को बताया था, चेतन मन को बताया था, भौतिकता को बताया था। आगे चल के मैं इसके भेद बनाऊंगा, इसे दो भाग में आगे चल के बांटूंगा, परंतु अभी आप केवल एक भाग पर रहें, भोजन वाले भाग पर, भोजन वाले भाग पर। तामसिकता की बात मैंने अभी आपसे कही कि जैसे वृत्तियां हमारी नशेबाजी में आ जाएंगी, वैसे ही वैसे तामसिकता हमारे अंदर पैदा हो जाएगी। अब जरा सोच करके बताओ, अगर तामसिक वृत्तियां हमारे अंदर शुरू हो गईं तो उनकी इच्छाएं क्या होंगी?
उनकी इच्छाएं क्या होंगी? अंदर से सुनो बात को और तुलना करना अपने आप से। और मैं बहुत अच्छे से कह रहा हूं, हर आदमी को अपनी तुलना अपने गुरु से करनी चाहिए। हर आदमी को अपनी तुलना अपने गुरु से करनी चाहिए। गुरु एक स्तर होता है, गुरु एक स्तर होता है। अगर आपको ऊंचा चढ़ना है तो गुरु को पकड़ करके ऊपर चढ़ जाएंगे, हवा में आप ऊपर नहीं चढ़ सकते। अरे मैं फिर से कह रहा हूं, आप पेड़ का सहारा लेकर पेड़ पर चढ़ सकते हैं। मैं फिर से बोल रहा हूं, जरा समझना। एक महापुरुष हुए हैं, राजा हुए हैं, उनका नाम था उत्तानपाद। उत्तानपाद। और उत्तानपाद का जो अर्थ होता है, जमीन से जिसके पैर ऊंचे उठ जाएं, जमीन से जिसके पैर ऊंचे उठ जाएं, याद रखना। और वो जोर लगाए तो वो कितना जोर लगा देगा। तोलना बात को, तोलोगे तो पता लगेगा। आपके पैर जमीन पर नहीं हैं, जमीन से ऊंचे उठ गए, और आपसे कहा जा रहा है जोर लगाइए, और आप जोर लगा रहे हैं, परिणाम कितना आएगा? परिणाम कितना आएगा? एक व्यक्ति पेड़ पर चढ़ता है, पेड़ की जड़ें जमीन को जकड़े हुए रहती हैं, वो पेड़ को जकड़े रहता है तो गिरता नहीं है, गिरता नहीं है। पेड़ उसे गिरने नहीं देता, पेड़ समर्थ होता है। अगर कोई व्यक्ति पेड़ पर ना चढ़ के और उतना ऊंचा उठना चाहता है जितना पेड़ पर चढ़ करके उठा, तो उठ के दिखाओ, उठ के दिखाओ। मैं अब कह रहा हूं विचार के रूप में, विचार के रूप में कह रहा हूं, शरीर के रूप में नहीं कह रहा। विचार भी मैंने कहा था, पहली जो साधना है, पहला जो चरण है, वो दो ही चीज है, आहार शुद्धि, विचार शुद्धि। अब आहार शुद्धि तो की नहीं, तो विचार शुद्धि कैसे होगी? व्यक्ति बड़ा व्यक्ति बनना चाहेगा, मेरे पास ढेर सारा पैसा हो और मैं सब तरह के स्वाद खाऊं, समाज में दिखाने के लिए वो ऊंचा उठ जाएगा, पर ऊंचे स्तर का जोर लगाना चाहेगा तो नहीं लगा पाएगा, उत्तान पाद हो जाएगा, उत्तान पाद हो जाएगा। अब बताओ, अगर बगैर सहारे के कोई व्यक्ति ऊंचा उठ रहा है तो उसकी हालत क्या होगी? ऊपर से नीचे ही तो गिरेगा, चढ़ेगा जरूर, पर चढ़ करके एक समय तक चढ़ेगा। याद रखना, विचार में ही अहंकार पैदा होता है, और जब अहंकार पैदा हो जाता है तो एक समय के बाद में उसका पतन शुरू हो जाता है, वो गिरता है, वो गिरता है। अब मैं आपसे ये कह रहा हूं, क्या विचार से आप गिरना चाहते हैं? मैंने अभी कहा, नशा अब व्यक्ति को स्वाद का एक नशा हो जाता है और व्यक्ति हवा में बातें करने लग जाता है। और मैंने कहा, गुरु का सहारा लेकर के तुलना करिए गुरु से, जो गुरु कह रहा है उससे तुलना करिए। मेरी बात नहीं है, ये गुरुदेव की बात मैं आपसे कह रहा हूं। अपने गुरु से तुलना करिए। हमारे परम पूज्य गुरुदेव ने पहली साधना, तुम्हें कहने की क्या जरूरत है, एक रोटी खाते थे, परंतु कैसी एक रोटी खाते थे ये सबको पता है। पूरी जिंदगी नमक और मिर्च का, मीठे का कोई स्वाद नहीं लिया। पैसे की कमी थी उनके पास में, इसलिए नहीं लिया, उनके पास पैसे नहीं थे। अरे इससे बड़ा धरती पर कोई संयमी व्यक्ति नहीं मिलेगा। परम पूज्य गुरुदेव से बड़ा संयमी व्यक्ति कोई धरती पर नहीं मिलेगा। उस साधना को करने के लिए उन्होंने 24 महापुरस्चरण की साधना की, 24-24 लाख के 24 महापुरस्चरण किए, बड़बड़ाने के नहीं, साधना के किए। दोबारा से बोल रहा हूं, साधना किसकी? विचारों में आए हुए जो अहंकार। कल गुप्ता जी ने मुझे बहुत अच्छी एक बात कही थी, हम साधना तो करते हैं पर स्वयं को नहीं भूल पाते। हम साधना तो करते हैं पर स्वयं को नहीं भूल पाते। जब तक अपने आप को भूल करके, अपने आप को मिटा करके साधना नहीं की जाएगी, तो जिनको हम सहारा बना रहे हैं वो हमारा सहारा नहीं बन सकते। पहले अपने आप को मिटाना पड़ेगा। आज हमारा सहारा हमारा स्वाद हो गया। जो हमारी शक्ति थी, जिसके सहारे हम खड़े थे, आज उसने हमको गिरा दिया।
गुप्ता जी इस मामले में, स्वास्थ्य के मामले में बड़ी मेहनत कर रहे हैं। मैं उनको बहुत ढेरों ढेरों आशीर्वाद परम पूज्य गुरुदेव से कहता हूं, उनको शक्ति दें, उनको उभारें कि जो हमारा पहला प्रथम चरण है, साधना का प्रथम चरण, उसको हम किसी तरह से जीत पाए, जीत पाए। एक लोलुपता हमारे अंदर हमेशा बनी रहती है और उस लोलुपता के बने रहने के कारण वो अंदर से हमको प्रेरित करती रहती है। मात्रा का ध्यान नहीं रखती, स्वाद का ध्यान रखती है। स्वाद के कारण सीमाओं को तोड़ती है। मैं आपसे पूछ रहा हूं, आप 50 किलो वजन उठा लेते हैं, अगर 55 किलो आपके सर पर रख दिया जाए तो क्या होगा? आप जितना काम कर पाते हैं उतना काम नहीं कर पाते पाएंगे। आपके पाचन तंत्र की भी सीमा है, अगर उस सीमा से ज्यादा वजन आपने उसके ऊपर रख दिया तो वो भी बोझ को नहीं उठा पाएगा, वो भी उस बोझ को, पाचन तंत्र उस बोझ को नहीं उठा पाएगा। भोजन आपके शरीर में डाल दिया गया, पड़ा हुआ है, वो सड़ेगा, पेट में पचेगा नहीं, सड़ेगा। खून में उसकी जो गंदगी निकलेगी भोजन की, वो जाकर के खून में मिलेगी और खून में शक्ति भी दौड़ती है। जिस खून में पवित्रता शक्ति दौड़नी चाहिए थी, खून की बात कह रहा हूं, आप बहुत कुछ खून के बारे में, खानदान के बारे में सब कुछ जानते होंगे, और यह भी आपने सुना होगा खून खून की तरफ दौड़ता है। जब उसमें गंदगी आ जाती है तो उसके जो दुष्परिणाम सामने आकर के खड़े होते हैं, उनको आप देख लीजिए, वैचारिक रूप से भी और स्वास्थ्य के रूप में भी, दोनों रूप में आप देख लीजिए। इसलिए क्षमता से अधिक भोजन ना लिया जाए, स्वाद को स्वाभाविक बनाया जाए, उसे तामसिक ना बनाया जाए। हमारी प्रवृत्ति है अगर हमारे अंदर बुराई है तो बुराई बुराई को तुरंत पकड़ लेती है। मैंने ही पिछले दिनों एक प्रवचन में बताया था, बुराई के अंदर केवल एक गुण है, एक गुण तत्परता का। आप देखो, चोर जब चोरी करता है तो उसके अंदर तत्परता का गुण काम करता है, तुरंत बखेरना शुरू कर देता है और मतलब की चीज निकालना शुरू कर देता है। इसी तरह से जब बुराई, बुरी इच्छा अंदर की जगती है, अंदर से देखना, जब बुरी इच्छा अंदर की जगती है तो वो आगा पीछा नहीं सोचती है, तुरंत तोड़ फोड़ फाड़ ताड़ करके भोग कर लीजिए और खत्म कर दीजिए, मौके का फायदा उठाइए। मैंने कहा बुराई में एक ही गुण है, केवल तत्परता का गुण, और अच्छाई में सारे गुण है पर एक गुण नहीं है, तत्परता का गुण। वो बड़े सहज तरीके से, सरल तरीके से, बड़ी शांति से चलता है। मैं आपसे ये कह रहा हूं, अगर वो गुण आपने पैदा कर लिया, आप में सारे गुण हैं, अगर आपने तत्परता का गुण अपने अंदर पैदा कर लिया, मुझे बताओ, आप गिरना शुरू हुए तो संभलने में देर लगाएंगे तो गिर जाएंगे, अगर जल्दी से संभल गए तो कोई आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा। बिगड़ तो बहुत चुक, बहुत कुछ चुका है, परंतु अभी मिटे नहीं है, संभलने की स्थिति में है, अभी बच सकते हैं। मुझे बताओ, पुण्य की बात बताओ, कौन सा पुण्य सबसे बड़ा है? अपनी जिंदगी में आप कितने तीर्थ व्रत त्योहार कर लीजिए, अगर आपने अपने आप को बचा लिया और किसी एक को बचा दिया तो कितना बड़ा तीर्थ हो जाएगा, कितना बड़ा तीर्थ हो जाएगा। एक व्यक्ति का निर्माण कितना बड़ा निर्माण बहु करके निकलेगा, कितनी बड़ी पुण्य प्रक्रिया है। जो पहली साधना बताई, शरीर की, स्वास्थ्य की और विचार की, कितना बड़ा पुण्य है। आप अपने ऊपर पुण्य कर रहे हैं, आपकी जड़ें मजबूत हो रही हैं, आपकी पकड़ मजबूत हो रही है। मैंने पिछले एक प्रवचन में नहीं, दो तीन प्रवचन में कहा था, आपका अनुष्ठान तभी पूर्ण होगा जब आपके अंदर संकल्प बल जगेगा। संकल्प बल आपका जितना दृढ़ होगा, निश्चल होगा, उतनी ही ताकत आपके अनुष्ठान के अंदर पैदा हो जाएगी। एक बात और समझा रहा हूं, तामसिक वृत्ति जब छाती है, मेरे अपने हो, बड़े हृदय से बोल रहा हूं और हृदय से लगा करके और प्यार करके बोल रहा हूं, क्योंकि और कहने के लिए, गिड़गिड़ाने के लिए मेरे पास कोई रास्ता नहीं है, मैं गिड़गिड़ा करके कह रहा हूं। जब व्यक्ति के ऊपर नशा छाता है तो फिजिकल जितनी उसकी क्षमताएं हैं वो निष्क्रिय हो जाती हैं, और निष्क्रिय हो जाने के कारण एक नींद, निकम्मापन उसके ऊपर छाने लग जाता है। प्रभाव के रूप में उसके ऊपर छाने लग जाता है। यही दुर्बुद्धि है, यही दुर्बुद्धि है। जब वो दुर्बुद्धि छाती है, आलस्य और प्रमाद, आलस्य और प्रमाद यानी कि चेतना का निकम्मापन, चेतना का निकम्मापन उसके ऊपर छाने लग जाता है। साथ ही उत्तेजना और चंचलता पैदा हो जाती है, साथ ही उत्तेजना और चंचलता पैदा हो जाती है, और उसके पैदा हो जाने से रोगों की जड़ें जमने लग जाती हैं। स्वभाव में रोगों की जड़ें जमने लग जाती हैं। भाई तोल लो बात को, अपनी जिंदगी को खराब करना है या अपनी जिंदगी को अमर करना है। परम पूज्य गुरुदेव कहते हैं आपका भाग्य आपकी मुट्ठी में है, आपका भाग्य अपनी मुट्ठी में है। आप विधाता हैं, विधाता, किसी और को विधाता मत कहना। आप विधाता हैं, अपने भाग्य के निर्माता हैं। मैं पूछ रहा हूं, सवाल कर रहा हूं, किसी को दोष देते रहोगे? जो गुप्ता जी ने कहा था कि हम अपनी विस्मृति नहीं कर पाते, और विस्मृति ना कर पाने के कारण हमें अपना स्मरण याद रहता है, और अपना स्मरण याद रहने के कारण जब हम जप करते हैं तो हमारी वही इच्छाएं उस जप में आकर के बैठ जाती हैं और कहती हैं प्रधानता हमारी है, राज्य हमारा है। आप जो तप कर रहे हैं उससे हमें शक्ति मिले, आप जो खाद पानी लगा रहे हैं वो बुराइयां उसमें समाविष्ट हो जाती हैं और वो शक्ति को खाने लग जाती हैं।
आदमी अनुष्ठान तो कर लेता है, परंतु दिखावा कर जाता है, मन को मसोस लेता है, संकल्प बल के कारण मन को मसोस लेता है, पर परिवर्तन नहीं ला पाता। मैंने एक बात बहुत पहले, कुछ दिन पहले कही थी, एक प्रवचन में कही थी, चेतना का निखार का मतलब है चेतना की सक्रियता। आग के अंगारे के ऊपर राख चढ़ गई है, जब तक राख नहीं हटेगी, चाहे आप कितना ही ईंधन डाल लीजिए, चेतना सक्रिय नहीं होगी। और याद रखना, चेतना में जान होती है, राख में जान नहीं होती है। जरा से प्रभाव से तुरंत बिखर जाती है और चेतना साकार हो जाती है। मैंने एक महीने का समय दिया है, एक महीने का समय। उस परिवर्तन के बारे में जरा सोच करके देखें जो एक महीने बाद आपको महसूस होगा। इसलिए जैसे जैसे आपका संकल्प बल सक्रिय होगा, वैसे ही वैसे आपकी चेतना में जागृति आती चली जाएगी। नियम तो यह है, आधा पेट भरते के साथ ही डकार आ जाती है और ना भी आए तो अंदर से आवाज आती है, बस ठीक हो गया। आधे खाली पेट को हवा के लिए और पानी के लिए रखता है। पेट अपना आधा हिस्सा हवा के लिए और पानी के लिए रखता है। भोजन से ज्यादा पानी और पानी से ज्यादा प्राण जरूरी है, हवा जरूरी है। और अब तो मैं एक बात कह रहा हूं, दूसरी साधना में आप हैं, आगे चल के उसका नंबर आएगा, परंतु दूसरी साधना में जो प्राण प्रत्यावर्तन की बात आपसे कही, जो गर्भ में आपका विराजमान कराया गया है, उसका उद्देश्य प्राण प्रत्यावर्तन प्रक्रिया है। जिस तरह से मां प्राण प्रत्यावर्तन प्रतिक्रिया कर देती है और बच्चे को मतलब जो आत्मा है, जो चेतना है, उसको प्राणवान पिंड के अंदर पैदा कर देती है। स्वास्थ्य की अभिवृद्धि हो, रोगी के शरीर में स्वास्थ्य का सुधार का सिलसिला तत्काल चलना चाहिए। स्वल्पाहारी अपने आप को बनाना चाहिए। इसके लिए सर्वप्रथम अस्वाद व्रत का पालन और संयमों में सर्वप्रथम स्वाद जप करना चाहिए। स्वाद जप करना चाहिए। इसका मतलब क्या हुआ? स्वाद जप का मतलब क्या हुआ? प्राकृतिक रूप से पदार्थ का जो स्वरूप है उसी में संतुष्ट रहना चाहिए।
ऊपर से चिकनाई या मसालों की जो समावेश किया जाता है, भरमार की जाती है, उसको बंद कर देना चाहिए, उन्हें उबाल कर लेना चाहिए। स्वाद की अपेक्षा करते ही आहार में आवश्यक मात्रा घट जाएगी और उतना ही उदरस्थ करने की आवश्यकता अनुभव में आने लग जाएगी, आपके अभ्यास में आने लग जाएगी, जो पाचन तंत्र की मर्यादा के अंतर्गत आता है। आज मैं इतने पर ही विराम दे रहा हूं क्योंकि समय पूरा हो चुका है। कल मैं विहार के बारे में बताऊंगा। इसी के साथ विचार का जो दूसरा पक्ष जुड़ा है, कल मैं आपको विहार के बारे में बताऊंगा। आहार और विहार, इस इनका दोनों का आपस में समन्वय है, संयोग है, एक दूसरे के साथ साझेदारी है। अभी जैसा बताया, आपके स्वाद पर ही टिका हुआ है विचार। अब आत्मिक निवेदन कर रहा हूं, चुप मत बैठना, प्रचार प्रसार करना, प्रचार प्रसार करना। एक बात और कह रहा हूं, सुनील इस समय लाइन पर हैं, जिनके दान आ रहे हैं उन्हें रजिस्टर में चढ़ाते जाएं, उनका हिसाब किताब रखें। न्यू अशोक नगर से सुनील, उनकी जिम्मेदारी दे रहा हूं, उसका हिसाब किताब अपने पास रखें। मेरे पास और भी दान आए हैं, मैं उनको लिख करके डाल दूंगा। अक्षय सिंह ने इक्कीस सौ रुपए भेजे हैं, पांच सौ रुपए कुसुम ने विजयनगर से भेजे हैं और पांच सौ रुपए मांडा से आए हैं मेरे पास, मैं उन्हें लिख कर डाल दूंगा। आज की बात संपन्न। ओम शांति ही शांति ही शांति।